रिल बनाने मज़ार पर चड़ा यूबक रीबा की छोटी दरगा में घुश गया नशेडी वर्ग विशेज के लोगों ने जम कर पीटा थाने का घेराव एफायाट दर्च नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं दख़बरदार निउस तो चली शुरुआत करते हैं आज की प्रमुखबर से रिवा शेहर के अम्हिया महौली में देर रात तनाव के हालाथ हो गए बताया गया कि छोटी दरगा की अंदर नशे के हालत में एक यूबक घुश गया वे जूता पहन कर मज़दार में चड़ गया इसके बाद रील बनाते हुए सेलफी ले रहा था तबी वर्ग विशेस के लोगों ने देख लिया नशेडी यूबक की वर्ग विशेस के लोगों ने जम कर पिटाए की घटना देखकर आसपास के लोगों ने अम्हिया पुलिस को सूशना दी जोनकारी के बाद पहुंची पुलिस ने पीट रही यूवक को बचा कर थाने ले गए ऐसे में वर्ग विशेस के लोग भारी संख्या में थाने पहुंचे उन्होंने F.I.R की मांग को लेकर थाने का घेराब किया पुलिस ने धारमी कासपा के साथ खिलवार करने का अपराद दर्च कर लिया है पूरे मामले की विवेशना अमिया पुलिस द्वारा खी जा रही है कहा जा रहा है कि यदि समय पर पुलिस ना पहुंचती तो यूवक की जान चली जाती अमिया थाने के नस्दीक है दरगा ASP अनिल सोनकर ने बताए कि अमिया थाने के नस्दीक छोटी दरगा है वहाँ बुदबार रात 9 से 10 बजे की बीच एक सीधी जुले का यूवक आया उसने होटल में खाना खाया कहते हैं कि आरोपी यूवक काफी माता में नशा किया हुआ था ऐसे में मस्जुद के अंदर मजार के पास खुश गया साथी अंदर अन्यते गदवीदियां कर रहा था या देखकर वर्ग विशेस के लोग भड़क गए पुलिस छाबनी में तबदिल हुआ थाना घटना के बाद शेहर में हडकम फमच गया बड़े वावाल के आशंका को लेकर अमिया थाना साथ विशुविद्धाले समान सिबिल लाइन, चोहटा, सिटी कोतवाली और बीचिय थाने का पुलिस बल मौके पर पहुँचा वर्ग विशेस के लोगों द्वारा कारवाई की मान को लेकर ठाने का घेराब किया गया था पुलिस ने देर रात रोही सेंग, गहरवार, निवासी, सीधी, जिला की खिलाब प्रकरन दर्ज कर कारवाई की जा रही है अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहिए, दखबरदार नीउस